दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज है 23 अगस्त सन 2024 शुक्रवार। दोस्तों एक खुशखबर, 15 अगस्त से 24 अगस्त के बीच स्वतंत्रता दिवस के शुभ और पावन अवसर पर हमारे सब्सक्रिप्शंस के ऊपर विशेष रिसर्च रिपोर्ट में विशेष रियायत या छूट की घोषणा। दोस्त, दोस्तों देश के कोने-कोने से लगातार सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं, साथ-साथ विदेशों से भी ज़बरदस्त सब्सक्रिप्शंस के अंदर इजाफा हो रहा है। आप पीछे क्यों हैं? आप भी संपर्क तो करें। नंबर स्क्रीन पे दिए हुए हैं, बात करें। दोस्तों आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे बाजरे यानी पर्ल मिलेट जिसे कहते हैं, जो कि पर्ल मिलेट जिसमें राजस्थान का सबसे बड़ा रोल माना जाता है। गौरतलब है कि बा-, बाजरे का, का इस साल, साल 2023-24 में लगभग 70 लाख हेक्टर के अंदर बिजाई होने के समाचार हैं और राजस्थान इसमें अव्वल यानी पहला स्थान रखता है। जानिए रिपोर्ट बाजरे की विस्तार से। दोस्तों इससे पहले हम शो आगे चालू करें, आपसे एक विनम्र अनुरोध, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं और यदि चैनल पसंद आता है तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, बेल आइकन यानी घंटी के निशान को पुश कीजिएगा ताकि हर महत्वपूर्ण शो की सूचना आप तक पहुंचाई जा सके। दोस्तों आज का युग सूचना का युग है और जो सूचना में अपडेट में पीछे रहता है वो व्यापार में निश्चित रूप से पीछे रह जाएगा। दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि साल 2023-24 में लगभग सत्तर लाख हेक्टर के अंदर बाजरे की बिजाई हुई थी। यदि एकड़ में देखें तो एक सौ बहत्तर दशमलव दो दो लाख एकड़, एकड़ के अंदर माना जाना चाहिए। राजस्थान देश का सबसे बड़ा बाजरा उत्पादक राज्यों में से माना जाता है। लगभग 44% बाजरे का उत्पादन राजस्थान से होता है। उसके बाद आ, आ, महाराष्ट्र, गुजरात और बाकी स्टेट आते हैं। तो दोस्तों राजस्थान के अंदर उसके बाद यूपी दस दशमलव दो एक लाख हेक्टर, हरियाणा चार दशमलव पाँच दो लाख हेक्टर, महाराष्ट्र तीन दशमलव छः छः लाख हेक्टर, मध्य प्रदेश तीन दशमलव एक छः लाख हेक्टर और गुजरात एक दशमलव एक नौ सात लाख हेक्टर में बाजरे की बिजाई। कर्नाटक में एक दशमलव तीन दो लाख हेक्टर के अंदर बिजाई के समाचार हैं। दोस्तों जहाँ तक प्रोडक्शन का सवाल है, राजस्थान बिजाई के मामले में आगे है तो प्रोडक्शन के मामले में भी आगे है। ये दशमलव चार दशमलव दो आठ मिलियन टन बाजरे का उत्पादन राजस्थान में हुआ है। उसके बाद आ, दूसरे राज्य आ जाते हैं।
दोस्तों, आपको गेहूं, मक्का, बाजरा जो पे जो अपडेट दिए थे वो सही साबित हुए हैं। बाजरे की नई फसल सितंबर मंथ के अंदर आने की उम्मीद है। गौरतलब है कि मौजूदा समय में बाजरे की जो खेतों से खबर यह है कि फसल अच्छी बताई जा रही है। गौरतलब है कि राजस्थान, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के इलाकों में फसल की पोजीशन अभी काफ़ी अच्छी है और साथ साथ नया बाजरा लगभग सितंबर महीने के तीसरे सप्ताह के पास आसपास आने की उम्मीद लगाई जा रही है। साथ साथ सरकारी टेंडर्स के माध्यम से भी हरियाणा, राजस्थान में सरकार ने हाल में ही बाजरे की बिक्री के भी समाचार हैं। गौरतलब है कि लगभग पच्चीस सौ, चौबीस सौ अस्सी, चौबीस सौ नब्बे रुपये के आसपास जो बिकने वाला बाजरा वर्तमान में चौबीस सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल के भाव बताए जा रहे हैं। गौरतलब है, ये भी देखने वाली बात है कि इस बार प्रयागराज, कन्नौज, गाजीपुर, कानपुर, जौनपुर इलाके में बाजरे की पिजाई 90 प्रतिशत तक पूरी हो गई है और केवल 10 प्रतिशत बाकी है जो अब आगे होगी। बक्सर लाइन में भी बरसात कम होने से किसानों ने बिजाई अधिक किया है। गौरतलब है कि बाजरे की बिजाई एवं फसल तैयार होने तक किसानों को कम लागत वहन करना पड़ता है और इसके भाव पिछले दो वर्षों से अच्छे मिल रहे हैं। इसी वजह से किसानों ने इस बार बिजाई अच्छी की है। कुल मिलाकर यदि हम हरियाणा, राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश को देखें तो इस बार 20 प्रतिशत से अधिक बिजाई होने के समाचार हैं और खेतों में फसल अच्छी बताई जा रही है। पिछले साल अनुमानित फसल लगभग 110 से 125 लाख मैट्रिक टन के होने के अनुमान थे, जो इस बार बढ़कर 170 लाख मैट्रिक टन होने का अनुमान लगाया जा रहा है। दूसरी ओर इस बार यह भी बताया, किसानों से बात करने पर यह पता लग रहा है कि इस बार किसानों ने बाजरे की प्रजाति अलग-अलग बिजाई की है, जो पिछले पाँच वर्षों के अंतराल में 70 प्रतिशत हेक्टर प्रति हेक्टर उत्पादन अधिक होने लगा है। और यही कारण है कि बिजाई क्षेत्र में बहुत बड़ी इजाफा के, के नहीं होने के बावजूद भी उत्पादन अधिक हो सकता है। इसका कारण उन्नत बीज बताए जा रहे हैं। दोस्तों, अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि आने वाले समय में बाजरे के अंदर क्या मुनाफा लेना चाहिए या रोकना चाहिए। दोस्तों, मक्का, गेहूं, बाजरा और जौ अब एक निर्णायक मोड़ पे खड़े हैं। रोकना चाहिए या बेचना चाहिए? विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। दोस्तों, हमारा विशेष रियायती सब्सक्रिप्शन हमेशा उपलब्ध नहीं होता है और जो महानुभाव सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं उनके लिए सुनहरा अवसर है। साथ साथ हमारा साप्ताहिक न्यूज़लेटर, साप्ताहिक अखबार भी उपलब्ध है मात्र तीन हजार रुपये वार्षिक शुल्क पर। आज ही संपर्क करें। All the very best, good luck, happy trading.